रौन एक मसूर रौकिष्टार था, पिछली रात उसकी हत्या हो गई बहे बहुत ही बुरे सुवाब का था, तथा बहे अपने प्रसंसकों से भी नहीं मिलता था जासूस मेहुल केस की जाच करता है और तीन प्रसंसकों को संदिग्ध पाता है पहला प्रसंसक, सर रोहन किसी भी प्रसंसक से नहीं मिलता था उसका ये आटोग्राफ मुझे उसके बॉडि गार्ड ने दिया है दूसरा प्रसंसक, मुझे भी ये आटोग्राफ रोन के बॉडि गार्ड ने दिया है तीसरा प्रसंसक, मेरे साथ भी यही हुआ है मुझे भी ये आटोग्राफ रोन के बॉडि गार्ड ने दिया है तीनों प्रसंसकों का बयान सुनने के बाद क्या आप बता सकते हैं कि हत्यारा कौन है पहले दो आटोग्राफ नीले पेन से हैं जबकि तीसरा लाल पेन से है तीसरे प्रसंसक के पास लाल पेन है उसने रोन से आटोग्राफ लिया फिर उसकी हत्या कर दी केविन और पीटर टीवी देख रहे थे तभी अचानक बत्ती चली गई दोनों एक दूसरे से लड़ने लगते हैं उनकी मम्मी खाना बना रही थी तभी उसको कुछ तूटने की आवाज सुनाई देती है बहे दोड़ती हुई बच्चों के कमरे में आती है बहाँ उन्हें तूटा हुआ फोटो फ्रेम दिखाई देता है बहे अपने गुस्से को काबूम रखते हुए सांती से पूछती है की फ्रेम दोनों मेंसे किसने तूड़ा है दोनों अपने आपको निर्दोस वताते हैं क्या आप बता सकते हैं की फ्रेम किसने तूड़ा होगा फोटो फ्रेम मुचाई पर थी और बहां तक केवल केविन ही पहुँश सकता था इसलिए फ्रेम केविन ने तोड़ा है गार्ड इस्कूल में प्रिंसिपल का मिर्ट सरीर पाता है बैतुरंट जासूस मेहुल को बुलाता है मेहुल आता है, मेहुल वाँ तीन लोगों से पूश्टाच करता है नौकरानी, सर मैं लाइब्रेरी में काम कर रही थी आप चाहें तो लाइब्रेरी के कैमरे में चेक कर सकते हैं टीचर वन, सर मैं स्टाप रूम में बैट कर उस्टर पुस्टिकाओं की जाच कर गई थी। टीचर टू, सर मेरा चस्मा तूट गया था, मैं नया चस्मा लेने बजार गई थी। यह रहा बिल, गटना इस्टल की जाच करने के बाद और तीनों का बयान सुनने के बाद क्या आप बता सकते हैं कि हत्यारा कौन है? गटना इस्टल पर गौल से देखेंगे तो आपको तूटा हुए चस्मा नजर आएगा जो की टीचर टूका था, इसलिए उसी नहत्या की होगी एक दिन जैनी की नोकरानी जैनी को कमरे में रस्टियों से बंधा पाती है, नोकरानी उसकी रस्टियां खोलती है, जैनी तुरंट जासूस मेहुल को बिलाती है, मेहुल घटना इस्टल पर पहुंचता है, बहां जैनी उसे बताती है उसके साथ क्या हुआ और चोरी कैसे चोर रात में आये थे जब मैं सो रही थी उन्होंने मुझे बिस्टर से खीचा और जस्यों से बांध दिया उसके बाद मेरी जोयल्दी और नगद लेकर फरार हो गए क्या ये सचमे चोरी थी क्या आप गटना इस्टर को देख कर बता सकते हैं कि ये सचमे चोरी थी या जैनी जूट बोल रही है अगर आप कमरे में देखेंगे तो आपको बिस्टर साफ वा करीने से रखा हुआ दिखेगा अगर चोरों ने जैनी को बिस्टर से खीचा था तो बिस्टर अस्ट वियस्ट होता जैनी जूट बोल रही है उसी नचोरी की है ऐसी ही मज़ेदार वीडियो के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें